दोस्तों, जामुन के फायदों से तो आप सभी वाकिफ़ हैं। यह एक ऐसा फल है जिसके असंख्य औषधीय फायदे होते हैं। गर्मी लगने पर जामुन खूब खाया जाता है। सेहत के लिए जामुन ही नहीं, इसके पत्ते भी काफ़ी फायदेमंद होते हैं। कई सारी गंभीर बीमारियों में जामुन की पत्तियों का इस्तेमाल किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में जामुन की पत्तियों से संबंधित स्वास्थ्यवर्धक फायदों के बारे में जानेंगे, यानी कि ayurveda में कैसे इसका इस्तेमाल करना है और क्या-क्या लाभ प्राप्त करना है, कैसे प्राप्त करना है, किस मात्रा में सेवन करना है, ये सीखेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि ये पूरे जीवन काम आने वाली शर्तियाँ आपको इंटरनेट पर मिलने वाली सभी वीडियोज में से बेस्ट वीडियो मिलेगी, जो कि जामुन के पत्तियों के स्वास्थ्य लाभों के बारे से अवगत कराएगी आपको। सबसे पहले जो फायदा आपको मिलता है वो है डायबिटीज में। इसका दो ग्राम जामुन की पत्तियों में एक लीटर पानी मिलाइए, इसके बाद चाय बना लीजिए। जी हाँ, दो ग्राम जामुन की पत्तियां लेनी है आपको, एक लीटर पानी लेना है, उबाल करके चाय तैयार करना है। ऐसा माना जाता है कि चाय डायबिटीज़ में काफ़ी फायदेमंद होती है, लेकिन ऐसा प्रमाणित तो नहीं हो पाया है। जामुन की पत्तियों से टाइप टू डायबिटीज़ के मरीजों में फास्टिंग ब्लड शुगर के स्तर में सुधार जरूर आता है, इसीलिए यह फायदेमंद है। हालांकि पशुओं पर हुए अध्ययन से पता चलता है कि जामुन के बीज और छाल ब्लड शुगर को कम कर सकते हैं, लेकिन इंसानों पर इस तरह का कोई प्रभाव अब तक सामने नहीं आया है। एक अन्य रिसर्च के अनुसार जामुन के बीज हाई कोलेस्ट्रॉल से ग्रस्त डायबिटीज के मरीजों में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है, लेकिन इंसानों पर इस प्रभाव की अभी तक पुष्टि नहीं हुई है। लेकिन एक बात तय है कि जामुन को काफ़ी फायदेमंद माना जाता है डायबिटीज में। इसके अलावा पेचिश में, जी हाँ, अगर आप पेचिश यानी कि खून और श्लेष्मा वाले दस्त से परेशान हो गए हैं, आपको श्लेष्मा वाले यानी कि झिल्लीनुमा दस्त आता है, तो जामुन के पत्ते आपकी मदद कर सकते हैं। ये पत्ते पेचिश के इलाज में बहुत असरकारक होते हैं और इससे दोबारा पेचिश की समस्या होने से भी निजात मिल जाती है। जामुन की पत्तियां पेचिश का इलाज करने का प्राकृतिक स्रोत हैं, जिसका कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं होता है। इसके अलावा जामुन की पत्तियां कैंसर से आपको बचाती हैं। जामुन की पत्तियों के कैंसर रोधी गुण कैंसर से बचाव कर सकते हैं। ये शरीर की कोशिकाओं के ऊतकों को नुकसान पहुंचाने वाली कैंसर की कोशिकाओं के हमले से शरीर की रक्षा करते हैं और शरीर से डेड सेल्स को बाहर करते हैं। इसके अलावा ट्यूमर से आपका बचाव करता है ये। इस बीमारी के होने पर असामान्य कोशिकाओं के समूह गांठ के रूप में विकसित होने लगते हैं शरीर में। अगर समय रहते इसे रोका न जाए तो ट्यूमर कैंसर में बदल जाता है। जामुन की पत्तियां ट्यूमर से बचाने में उपयोगी होती हैं। इसमें ऐसे प्राकृतिक तत्व होते हैं जो बिना किसी साइड इफेक्ट के ट्यूमर को पैदा होने और बढ़ने से रोकते हैं। वीडियो को अंत तक देखना इसलिए जरूरी है क्योंकि हम आपको बताएंगे कि अपने दैनिक जीवन में इसे कैसे शामिल करना है और किस मात्रा में, तो ये सभी लाभ एक साथ प्राप्त किए जा सकते हैं। जो नहीं बीमार हैं वो भी इन बीमारियों से बचे रहेंगे और बुखार में भी ये कमाल की औषधि है।
अगर तीन या इससे ज़्यादा दिनों तक बुखार रहता है तो ये किसी गंभीर बीमारी या समस्या का संकेत हो सकता है। बुखार में आप जामुन के पत्तों का उपयोग कर सकते हैं। बुखार के पहले दिन से ही आप इसका इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। इससे शरीर के गर्म तापमान से राहत मिलती है। जामुन की पत्तियों का तब तक उपयोग कीजिए जब तक कि बुखार आपका कम ना हो जाए। ये बहुत अच्छी औषधि है। आप चाहें तो इसमें गिलोय मिला करके भी उबाल सकते हैं और ज़्यादा फायदेमंद हो जाएगी, खास करके बुखार के लिए और लीवर के लिए। इसके अलावा रक्त प्रवाह को ये बेहतर बनाता है। स्वस्थ रहने के लिए शरीर में रक्त प्रवाह का बेहतर होना बहुत ज़रूरी है। जामुन की पत्तियों में ब्लड सर्कुलेशन को भी बेहतर करने के गुण पाए जाते हैं। जामुन की पत्तियों से रक्त प्रवाह बेहतर होता है, जिससे हृदय ठीक तरीके से कार्य कर पाता है और हृदय पूरे शरीर में अच्छी तरह से खून को पंप करता है। इसके अलावा किडनी स्टोन, जी हाँ, जामुन की पत्तियां किडनी स्टोन में काफ़ी प्रभावी होती हैं। 10 से 15 ग्राम जामुन की पत्तियां लेनी चाहिए। इस स्थिति में इसे अच्छे तरीके से धोकर इनका जूस बना लेना चाहिए। इस जूस में तीन काली मिर्च मिला लीजिए और रोजाना दिन में दो बार इसका सेवन कीजिए। इसके अलावा कुछ और बीमारियां हैं जिनको जड़ से समाप्त करने में काफ़ी लाभकारी है जामुन की पत्तियां। कौन-कौन सी बीमारियां हैं और फिर जानेंगे कैसे इस्तेमाल करना है। ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, गैस, ऐंठन, पेट के रोग, यौन इच्छा में वृद्धि कराना हो, कब्ज, अवसाद, नसों से संबंधित विकार, त्वचा पर चकत्ते आना, मुंह और गले में छाले होना, त्वचा में सूजन आना, इन सभी बीमारियों में जामुन की पत्तियां काफ़ी मददगार हो सकती हैं। लेकिन इसके लिए इसमें अन्य जड़ी बूटियां भी मिलानी पड़ेंगी आपको, तभी इससे आपको फ़ायदा हो पाएगा। ध्यान रखें कि जैसे श्वसन संबंधी बीमारियों के लिए कौन-कौन सी औषधियाँ अच्छी होती हैं वो हम इस चैनल पर समय-समय पर बताते रहते हैं। तो उसके साथ अगर आप इसको मिला लेंगे, जैसा कि हमने आपको बताया भी कि अलग-अलग बीमारी में जैसे कि फीवर है तो आप इसमें एलोवेरा मिला सकते हैं या फिर आप इसमें मिला सकते हैं गिलोय, और दोनों को मिला करके पियेंगे तो और ज़्यादा ये कारगर हो जाएगी। मधुमेह है तो करेला का जूस मिला लीजिए इसमें और ज़्यादा फायदेमंद हो जाएगी। डायरेक्ट पत्तियों का भी सेवन कर सकते हैं। अब इसका लाभ लेने के लिए कैसे इसका इस्तेमाल करना है समझ लीजिए। दो तरीके हैं, बेहतर तरीके हैं, बेस्ट तरीके। पहला तरीका है कि आप जामुन की पत्तियां ले आइए, उन्हें धो करके और पानी में उबाल लीजिए और उस पानी का सेवन कीजिए। सुबह खाली पेट करेंगे सबसे ज़्यादा फायदा मिलेगा। सप्ताह में एक दिन स्वस्थ हैं तब भी जरूर करना चाहिए, स्वस्थ हैं तब भी सप्ताह में एक दिन कीजिए, इससे आपके लीवर की सफाई भी अच्छे से हो जाएगी। दूसरा तरीका है कि आप जामुन की पत्तियों को पीस लीजिए चटनी की तरह से और उसे पानी में घोल दीजिए और उसका सेवन कर लीजिए। इससे भी आपका लीवर पूरी तरीके से क्लीन हो जाएगा और इसका फायदा आपको यथावत मिल जाएगा। तो ये दो तरीके हैं जिस तरीके से आप सेवन कर सकते हैं। तो अब सवाल आता है कितनी मात्रा में करें। तो आप एक इंसान को, एक जवान इंसान को, स्वस्थ इंसान को, जो स्वस्थ है उनको तीन से चार पत्तियों का सेवन कर लेना चाहिए। आप चाहें तो पत्तियों को धोकर डायरेक्ट चबा भी सकते हैं, नहीं तो चार पत्तियों की चाय बना करके पी सकते हैं आप चुस्की लेकर के। उसमें काली मिर्च भी डाल दीजिए, लौंग भी डाल दीजिए उस चाय में, और अच्छी बात हो जाएगी, आपकी सेहत के लिए गुणकारी हो जाएगा ये। तो आप अगर बीमार इंसान है, तीन पत्तियां ले लीजिए, आपके लिए इनफ है, क्योंकि उस समय पर आपको अगर स्वास्थ्य संबंधी समस्या चल रही है तो आप इतना लीजिए, धीरे धीरे आप रिकवर करने लगेंगे और आप फिट रहेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि डायबिटीज़ जैसी बीमारी नहीं है तो वो होगी भी नहीं। बहुत सी बीमारियों से, जितनी भी बीमारियां हमने आपको बताई जो कि इससे ठीक होती हैं, वो सब कंट्रोल में रहेंगी पहले से ही। ये हमारी सेहत के लिए ayurvedic औषधियों का एक खास गुण है कि नुकसान कभी नहीं पहुंचाती हैं। एक औषधि लीजिए, आपको कई सारी बीमारियों को ठीक करके देती हैं ये, यानी कि अनेक बीमारियों को ठीक करती हैं। तो इसीलिए इसका प्रयोग कीजिए और लाभ उठाइए। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी नई वीडियोज के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, दोस्तों के साथ, ताकि उनको एक बेहतर जानकारी मिल सके। मेरा ये प्रयास है कि सभी स्वस्थ रहें, अलग-अलग औषधियों के बारे में जानें कि कौन सी औषधि का कैसे इस्तेमाल करना है ताकि स्वस्थ रह सकें और इसमें आप भागीदार बने। प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। फिलहाल आज के इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे ayurvedic upchar चैनल के माध्यम से।